हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे IPC की धारा 107 और 108 के बारे में। यदि आप हमारी पिछली धाराओं के वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें, आपको पिछली धाराओं के वीडियो यहाँ पर मिल जाएंगे। हम बात कर लेते हैं IPC की धारा 107 के बारे में। 107 से लगा करके 120 जो है अध्याय 5 में दिया गया है। अध्याय 5 जो है वो दुष्प्रेरण के संबंध में बताता है। हम बात करते हैं IPC की धारा 107 क्या कहती है, किसी बात का दुष्प्रेरण, यानी कि दुष्प्रेरण क्या है इससे संबंधित संबंध में यह बताया गया है। वह व्यक्ति किसी बात के किए जाने का दुष्प्रेरण करता है जो, अब पहला, दूसरा और तीसरा पॉइंट, इसमें तीन पॉइंट दिए गए हैं, हम इसको उदाहरण से भी समझेंगे। पहले हम यहाँ पर ये देख लेते हैं। उस बात को करने के लिए किसी व्यक्ति को उकसाता है, यानी कि पहला पॉइंट इसमें आता है उकसाना, यानी कि किसी व्यक्ति को उकसाया जाए। और इसमें दूसरा पॉइंट है उस बात को करने के लिए किसी षड्यंत्र या अधिक अन्य व्यक्ति या व्यक्तियों के साथ सम्मिलित होता है, यानी कि उस षड्यंत्र में शामिल होना। और तीसरा तत्व बताया गया है उस बात के लिए यदि अवैध लोप किया गया है, अवैध लोप किया गया है यानी कि कोई कार्य करने का दायित्व था और वह कार्य नहीं किया गया है। इस प्रकार से जो बताया गया धारा 107 में, IPC की धारा 107 में किसी बात का दुष्प्रेरण, तीन पॉइंट इसमें बताए गए। हम इसको उदाहरण से भी समझ लेते हैं। उदाहरण क्या है इसमें, उदाहरण एक इसमें यह बताया गया है कि कोई व्यक्ति एक पुलिस ऑफिसर है और वो किसी अपराधी को पढ़ना पकड़ना चाहता है। मान लेते हैं कि उस अपराधी का नाम कमल है, वो कमल नाम के व्यक्ति को पकड़ना चाहता है पुलिस वाला। अब तीसरा कोई व्यक्ति सुरेश नाम का, जो ये जानता है कि कमल नाम का व्यक्ति कौन है, वो पुलिस वाला जब उसके पास आता है, मतलब कि सुरेश के पास आता है और वो पूछता है कि भैया कमल को जानते हो क्या? अब वो ये जानता है कि कमल कौन है, वह कमल की जगह किसी अन्य व्यक्ति को पकड़वा देता है और ये कह देता है कि ये जो अन्य व्यक्ति है ना, यही कमल है, जबकि वो वास्तव में कमल नहीं होता, कमल तो कोई दूसरा व्यक्ति है। तो यहां पर पुलिस वाले को गुमराह करने का कार्य सुरेश ने किया। सुरेश ने कमल की जगह किसी अन्य व्यक्ति को पुलिस के हाथों यह कहकर दे दिया कि यही कमल है। तो कुल मिला के जो सुरेश है, ये कहा जाएगा कि उसने जो है दुष्प्रेरित किया है, दुष्प्रेरण किया है। इस प्रकार से भी हम इसको समझ सकते हैं।
तो IPC की धारा 107 का उदाहरण हमने देखा। दुष्प्रेरण की जो परिभाषा है उसके जो आवश्यक तत्व हैं वो कौन-कौन से हैं? पहली चीज है कि किसी कार्य के लिए, किसी अपराध को करने के लिए किसी व्यक्ति को उकसाना। दूसरा है षड्यंत्र द्वारा किया गया कोई कार्य, और तीसरा है सहायता करना। इस प्रकार से धारा 107 की परिधि में किसी बात का दुष्प्रेरण समझाया गया है। हम बात कर लेते हैं IPC की धारा 108 के बारे में। IPC की धारा 108 क्या कहती है? ये बताती है दुष्प्रेरक के संबंध में कि दुष्प्रेरक क्या होगा। हमने वहां पढ़ा आ, किसी बात का दुष्प्रेरण, और हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं दुष्प्रेरक। कौन होगा दुष्प्रेरक? वह व्यक्ति अपराध के लिए दुष्प्रेरण करता है। देखो, एक होती है प्रेरणा और एक होती है दुष्प्रेरणा। प्रेरणा किसी अच्छी बात के लिए की जाती है और दुष्प्रेरणा किसी बुरी बात के लिए या किसी अपराध को करने के लिए, उकसाने के लिए की जाती है, उसको बोलते हैं दुष्प्रेरणा। तो वह व्यक्ति अपराध को दुष्प्रेरित करता है जो अपराध किए जाने का दुष्प्रेरण है, या ऐसे कार्य किए जाने का दुष्प्रेरण करता है जो अपराध होता, यदि वह कार्य अपराध करने के लिए विधि अनुसार समर्थ व्यक्ति द्वारा आशय या ज्ञान के साथ किया जाता। मतलब कि यहां पर धारा 108 में सिर्फ दुष्प्रेरण के संबंध में बताया गया है, दुष्प्रेरक के संबंध में बताया गया है। इसको हम उदाहरण से समझ लेते हैं IPC की धारा 108 को। ये क्या कहती है? मान लेते हैं कि किसी कमल नाम का व्यक्ति है कोई, और उस कमल नाम के व्यक्ति को सुरेश नाम का कोई व्यक्ति ये कहता है कि तुम फलाने घर में जाकर के और चोरी कर लो, वहां बहुत सारा माल है, अच्छा पैसा मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, और वहां पे कोई रहता भी नहीं है, और चोरी करोगे तो तुम कितने धनवान हो जाओगे, और इस तरह का लालच वगैरह उसको देता है और उकसा देता है, और ये भी बता देता है कि तुमको कुछ बिगड़ेगा नहीं क्योंकि वहां पर कोई कार्रवाई करने वाला भी नहीं है। इस प्रकार के कुल मिला के उसको इस तरह से दुष्प्रेरित कर दिया सामने वाले को कि वो चोरी करने के लिए आतुर हो गया। अब यदि वो व्यक्ति चोरी करता है, कौन? सुरेश ने उकसाया कमल को, तो कमल यदि चोरी करता है तो भी, और कमल यदि चोरी नहीं करता है तो भी, कुल मिला के सुरेश नाम का जो व्यक्ति है वह जो है दुष्प्रेरण का दोषी है, चाहे अब अपराध घटित हो और चाहे अपराध घटित ना हो, तब भी उसने तो दुष्प्रेरण कर दिया।
मतलब कि कुल मिला के आप ये समझ लें कि यदि अपराध घटित नहीं हुआ है, धारा 108 बोलती है यदि अपराध घटित नहीं हुआ है तब भी वह उस अपराध का दोषी माना जाएगा। यदि वो अपराध घटित हो जाता तब वह दोषी माना जाता। किसी को जान से मारने का यदि किसी व्यक्ति ने दुष्प्रेरण किया है और उस व्यक्ति ने जो है जिसको दुष्प्रेरित किया है, दुष्प्रेरित व्यक्ति ने जाकर के उसको सामने वाले को जान से नहीं मारा है, तब भी जिसने दुष्प्रेरण किया है वह उतने ही अपराध का दोषी माना जाएगा यदि वो अपराध घटित हो जाता। धारा 108 ये कहती है। तो आज हमने बात की IPC की धारा 107 और 108 के बारे में। यदि आपको इससे रिलेटेड यानी कि IPC से रिलेटेड और भी वीडियो देखना है, यानी कि पूरी पूरी की पूरी की पूरी IPC का अध्ययन करना है, तो आप यहाँ पर क्लिक करें, पूरी की पूरी IPC यहाँ पर आई बटन पे क्लिक करने पर आपको उपलब्ध हो जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।